Knowledgebeem यूट्यूब चैनल के एक नए वीडियो में मैं सभी विद्यार्थियों का welcome करता हूं। आज के इस वीडियो में मैं Class 10 के विद्यार्थियों के लिए Half Yearly Exam 2023 को ध्यान में रखते हुए इंग्लिश का क्वेश्चन पेपर आपको स्पष्ट करने वाला हूं, ताकि आप इस क्वेश्चन पेपर को देखकर आसानी से आइडिया लगा सकें कि आपके Half Yearly Exam 2023 की इंग्लिश के क्वेश्चन पेपर में किस तरह से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। और साथ ही साथ यह क्वेश्चन पेपर भी तैयार कर लीजिएगा, क्योंकि आपके एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए बगैर समय वेस्ट किए मैं जल्दी से आपको एक क्वेश्चन पेपर जो है स्पष्ट कर देता हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ पर कुछ जनरल इंस्ट्रक्शन दिया गया है, जिन्हें कि आप वीडियो को रोक कर अच्छे से पढ़ लीजिएगा ताकि आपको एग्जाम में कोई प्रॉब्लम फेस ना करना पड़े। सेक्शन ए से क्वेश्चन पेपर स्टार्ट हो रहा है, जिसमें कि आपको निर्देश दिया गया है क्वेश्चन नंबर पहले से तीसरे तक के प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए। यहाँ पर आपका जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से थ्री तक के लिए निर्देश है वह है read the following passage carefully and answer the questions that follow choosing the correct option. अर्थात आपको जो नीचे आ रहा पैसेज ये देखने को मिल रहा है, इसको आपको ध्यान से पढ़ना है और इस पैसेज को ध्यान से पढ़ने के बाद जो नीचे पहला, दूसरा, तीसरा करके तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं उनके लिए सही विकल्प को आपको चुनाव करना है। तो सबसे पहले आप इस पैसेज को ध्यान से पढ़ लें। उसके बाद जो नीचे पहला, दूसरा, तीसरा करके तीन क्वेश्चन पूछा गया है, जिनके लिए चार विकल्प दिए गए हैं, आपको सही विकल्प का जो है चुनाव करना है। तो अगर आपने अच्छे से पैसेज को समझ लिया तो आपको आसानी से पहला, दूसरा, तीसरा इन तीनों क्वेश्चन के लिए सही विकल्प आसानी से आपको पता चल जाएगा। अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है, आपको समझ में नहीं आता है, तो आप जो है हमारे टेलीग्राम चैनल पे पूछ सकते हैं। हमारे टेलीग्राम चैनल का सेम यही नाम है, Knowledgebeem, ठीक है। तो आप लोग पहले स्वयं जो है ट्राई करें। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर फोर से एट तक के लिए यहाँ पर कह रहा है choose the correct option to the following, यानी आपको क्वेश्चन नंबर फोर के लिए जो है सही विकल्प का चुनाव करना है, क्वेश्चन नंबर फाइव के लिए भी आपको सही विकल्प का चुनाव करना है और क्वेश्चन नंबर सिक्स के लिए जो है आपको सही विकल्प चुनना है और क्वेश्चन नंबर सेवन के लिए भी आपको सही विकल्प चुनना है। तो ये क्वेश्चन पेपर मैं आपको जल्दी जल्दी शो कर देता हूँ। अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर जाके पूछ सकते हैं और इंग्लिश की तैयारी के लिए आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर चेक करें, आपको इंग्लिश का अच्छा प्रिपरेशन देखने को मिल जाएगा। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर जो एट है, इसको आपको जो है रीऑर्डरिंग करके सही सेंटेंस का निर्माण करना है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन है, जो सही सेंटेंस है उसी को आपको जो है चुनना है, ठीक है। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर नाइन से टेन के लिए पैसेज दिया गया है, इस पैसेज को आपको जो है पढ़ना है। पढ़ने के बाद जो आपको क्वेश्चन नंबर नाइन और टेन देखने को मिल रहा है, इनके लिए आपको सही विकल्प का जो है चुनाव करना है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन देख सकते हैं, यहाँ पर चार विकल्प दिया गया है, सही विकल्प को चुनना है। इसी तरह क्वेश्चन नंबर टेन के लिए भी आपको जो है सही विकल्प का चुनाव करना है।
चलिए बढ़ते हैं आगे। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर इलेवन से थर्टीन के लिए देख सकते हैं, निर्देश दिया गया है based on your understanding of prose lesson choose the correct option to answer the following question. यानी जो नीचे आ रहे प्रश्न हैं question number eleven, question number twelve, question number thirteen, जो कि आपके इंग्लिश प्रोज से संबंधित यहाँ पर प्रश्न दिया गया है, इन इनके लिए सही विकल्प का आपको चुनाव करना है, जो प्रश्न आपको देखने को यहाँ पर ग्यारह, बारह, तेरह के रूप में देखने को मिल रहा है। ठीक है, जैसे यहाँ पर क्वेश्चन नंबर इलेवन में करा है where was Lencho's house situated, Lencho का घर कहाँ स्थित था। तो यहाँ पर चार विकल्प है, सही विकल्प का आपको जो है चुनाव करना है। इसी तरह क्वेश्चन नंबर बारह के लिए भी आपको सही विकल्प का चुनाव करना है। क्वेश्चन नंबर तेरह के लिए भी आपको सही विकल्प का चुनाव करना है। काफ़ी इजी क्वेश्चन है, कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर पूछ सकते हैं। स्पेशली मैं आपको क्वेश्चन पेपर स्पष्ट कर रहा हूं ताकि आप जो है आसानी से आइडिया लगा सकें कि इस तरह से आपके Half Yearly Exam में क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन जो है इंग्लिश के पेपर में आपको देखने को मिलेंगे। इसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर जो चौदह से पंद्रह तक है, इसके लिए निर्देश है read the following extract and answer the question that follow. तो यहाँ पर आपको चार लाइन का नीचे स्टेंजा दिखाई दे रहा है और इस स्टेंजा को आपको पढ़ना है। पढ़ने के बाद जो क्वेश्चन नंबर आपका चौदह पंद्रह है उसके लिए सही विकल्प का चुनाव करना है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला जो क्वेश्चन नंबर आपका सोलह से ट्वेंटी के लिए आपका निर्देश है वह है based on your understanding of the lesson in the book footprint without feet choose correct option to answer the following question. यानी आपका जो बुक है फुटप्रिंट विदाउट फीट, उनके लेसन के आ, समझ के आधार पे जो है आपको नीचे आ रहे प्रश्नों के लिए सही विकल्प का चुनाव करना है। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर जो सोलह पूछा है वो वाज ट्रिकी, ट्रिकी कौन था, तो इसके लिए सही विकल्प का आपको चुनाव करना है। काफ़ी सरल है। इसी तरह क्वेश्चन नंबर सत्रह के लिए भी सही विकल्प का आपको चुनाव करना है। इसी तरह क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, उन्नीस और बीस के लिए भी आपको सही विकल्प का चुनाव करना है आपकी किताब फुटप्रिंट विदाउट फीट के लेसन के अंडरस्टैंडिंग के आधार पे। ठीक है, अब बढ़ते हैं सेक्शन बी की तरफ। तो सेक्शन बी में क्वेश्चन नंबर इक्कीस में निर्देश दिया गया है read the passage carefully and answer the questions given below. यानी आपको यह जो पैसेज दिखाई दे रहा है इसे सावधानीपूर्वक पढ़ना है और पढ़ने के बाद जो नीचे ए बी सी डी करके क्वेश्चन पूछा गया है इनके उत्तर आपको ऊपर देखे पैसेज के आधार पर लिखना है। तो I hope आपको अच्छे से यह क्वेश्चन पेपर समझ में आ रहा होगा, आप इनके आंसर समझ पा रहे होंगे अगर आपकी तैयारी अच्छे से होगी तो। फिर भी अगर कोई क्वेश्चन ना आता हो तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर पूछ सकते हैं। हमारे टेलीग्राम चैनल का सेम नाम Knowledgebeem है। इसके बाद आप देख सकते हैं राइटिंग से संबंधित आपका क्वेश्चन नंबर बाईस है, कह रहा है कि answer any one of the following, यानी किसी एक का आपको जो है उत्तर लिखना है। यहाँ पर ए बी करके दो क्वेश्चन पूछा गया है जिसमें कि आपको लेटर राइटिंग से संबंधित प्रश्न दिखाई दे रहा है, किसी एक का आपको जो है आंसर लिखना है। अगर आप सही ढंग से लेटर लिखते हैं तो इसके लिए आपको जो है जो नंबर निर्धारित किया गया है वो आपको प्रोवाइड किया जाएगा। ठीक है, तो मैंने लेटर राइटिंग पर जो है कंप्लीट वीडियो बनाया हुआ है, आप जाकर चेक कर सकते हैं हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में। नहीं तो हमारे मोबाइल एप्लीकेशन Knowledgebeem पर जो है आप पेड क्लासेस लिए होंगे तो वहाँ पर आप ग्रामर का अच्छा प्रिपरेशन कर सकते हैं। इसके बाद आपका जो देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस है, इसके लिए आपको अथवा करके क्वेश्चन दिखाई दे रहा है। तो चाहे आप रिपोर्ट लिख सकते हैं इंडियाज़ पॉपुलेशन प्रॉब्लम पर, अपना नाम सागर या कृतिका मानकर आपको रिपोर्ट लिखना है इंडियाज़ पॉपुलेशन प्रॉब्लम पर, या फिर अथवा आप ऐसे लिख सकते हैं, अथवा करके भी क्वेश्चन पूछा गया है। एनुअल फंक्शन आप योर कॉलेज पे लिख सकते हैं या योर फेवरेट फेस्टिवल पे भी आप लिख सकते हैं किसी एक टॉपिक पर। इसके बाद आपका ग्रामर स्टार्ट हो रहा है, तो इसमें क्वेश्चन नंबर चौबीस के अंतर्गत ए बी सी डी करके चार क्वेश्चन पूछा गया है। तो क्वेश्चन नंबर ए में जो है आपको इनडायरेक्ट में चेंज करना है और क्वेश्चन नंबर बी में जो है आपको पैसिव वॉइस बनाना है। क्वेश्चन नंबर सी में आपको पंक्चुएट करना है। पंक्चुएट का मतलब कहाँ पर आपको कामा लगाना है, कहाँ पर इन्वर्टेड कामा, कहाँ पर कैपिटल लेटर, कहाँ पर स्मॉल लेटर, यह सारे रूल्स आपको जो है फॉलो करना है। और या मैक्सिमम जो है डायरेक्ट नरेशन का एग्जाम्पल पूछा जाता है, तो उसको अगर आप अच्छे से जानते हैं डायरेक्ट नरेशन का एग्जाम्पल तो अच्छे से कर पाएंगे। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर जो चौबीस का डी है, इसमें आपको हिंदी में एक पैसेज दिखाई दे रहा है जिससे कि आपको इंग्लिश में जो है ट्रांसलेट करना है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब आपका जो लिटरेचर है वह स्टार्ट हो रहा है। लिटरेचर में आपको आपके इंग्लिश बुक से संबंधित क्वेश्चन देखने को मिलता है। तो क्वेश्चन नंबर पच्चीस में ए बी करके दो क्वेश्चन पूछा गया, जिनमें से आपको एक एक क्वेश्चन करना है अथवा करके दो प्रश्न दिखाई दे रहा है तो एक प्रश्न ही आपको करनी है। ए से भी एक क्वेश्चन करना है और बी से भी एक ही क्वेश्चन करना है। अब क्वेश्चन नंबर छब्बीस में देख सकते हैं, इसमें भी आपको किसी एक प्रश्न का उत्तर लिखना है लगभग सिक्सटी वर्ड्स में। तो यहाँ पर देख सकते हैं अथवा करके दो प्रश्न पूछा है, केवल एक ही प्रश्न का आपको उत्तर लिखना है। कोई भी प्रॉब्लम होती है ना समझ में आ रहा हो आपको तो हमारे टेलीग्राम चैनल पे कमेंट कर सकते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, इसमें भी देख सकते हैं अथवा करके दो क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन का आपको आंसर लिखना है और चालीस वर्ड्स में क्वेश्चन नंबर सत्ताईस का जो है आपको आंसर लगभग देना है, लगभग कोई चालीस शब्दों में, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर आपका जो अट्ठाईस है, आपको सेंट्रल आइडिया लिखना है, किसी एक कविता पर दो कविता दिया गया है आपका। और इन सारे टॉपिक्स पर हमारे चैनल पे वीडियो अवेलेबल है, आप जाकर देख सकते हैं। नहीं तो हमारे पेड क्लासेस को ज्वाइन कर लें, लिंक मिलेंगे डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप इंग्लिश ग्रामर का तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर उनतीस है, ये भी करके दो क्वेश्चन पूछा जिसमें से केवल एक प्रश्न का आपको जो है तीस से चालीस शब्दों में जो है आपको लगभग उत्तर लिखना है। इसी तरह क्वेश्चन नंबर थर्टी में भी आपको ए बी करके दो क्वेश्चन दिखाई दे रहा है जिसमें से केवल एक प्रश्न का उत्तर आपको लगभग सिक्सटी वर्ड्स में जो है लिखना है। I hope आपको मैंने आपको यह क्वेश्चन पेपर अच्छे से जो है स्पष्ट किया। फिर भी कोई प्रॉब्लम है तो आप हमें जो है कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। अगर आप आंसर चाहते हैं किसी भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का तो हमारे टेलीग्राम चैनल पे जो है आप कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको आंसर जो है प्रोवाइड कर दूंगा। तो इस वीडियो फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।